हेलो स्टूडेंट्स, सेकंड क्लास अपने दिवाली तक वीडियोस आए थे और ये हाफ ईयरली तक अपने वीडियोस हो गए, हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी हो गए। अब अपने को करना है ईयरली एग्ज़ाम की तैयारी। तो अपने वापस नए सिरे से वापस अपनी तैयारी के अंदर आ रहे हैं। अपने को second class chapter ten chapter का नाम है बोलती गुफा। गुफा भी बोलती है। जैसे इसके अंदर बताया गया है चैप्टर के अंदर कि खतरे का एहसास होने पर हमें सूझबूझ से काम करना चाहिए। जब अपने को खतरे का एहसास हो जाता है तो अपने को अपने दिमाग से और बहुत आराम से सोच समझ कर काम करना चाहिए। एक बार एक भूखा शेर शिकार की खोज में जंगल में घूम रहा था। मतलब शेर था उसको बहुत तेज़ भूख लगी थी और वह शिकार मतलब कोई भी उसको खाने की चीज़ मिल जाए उस हिसाब से घूम रहा था। घूमते घूमते उसकी भूख बढ़ गई और वह थक गया। घूमते घूमते क्या हुआ था, उसकी भूख बढ़ गई और वह थक गया था। अचानक उसे एक गुफा नजर आई। शेर ने सोचा कि इस गुफा में ज़रूर कोई जानवर रहता होगा, अच्छा होगा अगर मैं इस झाड़ी में छिप जाऊं, जो ही वह निकलेगा मैं उसे दबोच लूंगा। शेर ने काफ़ी देर तक गुफा के बाहर इंतजार किया, मगर कोई भी जानवर वहां से बाहर नहीं आया। तब शेर ने सोचा कि लगता है वह जानवर इस समय गुफा में ना होकर कहीं बाहर गया है, इसलिए मुझे गुफा के अंदर जाकर उसका इंतजार करना चाहिए। जैसे ही वह गुफा के अंदर आए, आएगा मैं उसे खा जाऊंगा। ऐसा सोचकर शेर गुफा के अंदर जाकर छिप गया। उस गुफा में एक गिद्दड़ रहता था। शेर ने क्या किया था, पहले सोचा कि गुफा के बाहर खड़ा होकर उसका इंतजार करूं, जैसे वो बाहर आएगा मैं उसे दबोच लूंगा, खा लूंगा। लेकिन हुआ क्या, कोई भी जानवर गुफा से बाहर नहीं आया। तो शेर ने सोचा हो सकता है कि वह बाहर गया होगा, मैं अंदर जाकर उसका इंतज़ार करता हूँ। और वह अंदर जाकर उसका इंतज़ार करने लगा था। और हुआ क्या था, गुफा में कौन रहता था, एक गिद्दड़। थोड़ी देर बाद वह वापस आया, मतलब गिद्दड़ बाहर गया हुआ था। जब वह वापस आया तो उसे गुफा के बाहर किसी के पैरों के निशान दिखाई दिए, मतलब मिट्टी के अंदर शेर के पैरों के निशान दिखाई दे दिए थे। उसे वह निशान किसी बड़े व खतरनाक जानवर के प्रतीत हुए थे। मतलब उसे लग गया था जैसे कोई खतरनाक जानवर है जो अंदर गया है। उसे किसी खतरे का एहसास हुआ था। गिदड़ बहुत चालाक और सयाना था। उसने सोचा कि गुफा में जाने से पहले देखे मामला क्या है। उसने यह सोच लिया था कि गुफा में जाकर देखता हूँ, सॉरी गुफा के बाहर ही इंतजार करता हूँ कि मामला क्या है। उसने जोर से गुफा को आवाज़ लगाई, गुफा ओ गुफा, लेकिन जवाब कौन देता। गुफा ओ गुफा उसने आवाज़ दी दिमाग से, उसने दिमाग यूज़ किया और गुफा ओ गुफा आवाज़ दी, लेकिन अंदर से आवाज़ तो नहीं आती। गिदड़ ने फिर आवाज़ लगाई, अरे मेरी गुफा, तू जवाब क्यों नहीं देती? आज तुझे क्या हो गया है? हमेशा तो मेरे लौटने पर तू मेरा स्वागत करती है, आज क्या हो गया है? अगर तूने जवाब न दिया तो मैं किसी दूसरी गुफा में जा चला जाऊंगा। तो शेर ने सोचा कि अगर यह गुफा हमेशा बोलती है और आज नहीं बोली तो वह गिदड़ है जो किसी और गुफा में चला जाएगा। गिद्दड़ की बात सुनकर शेर ने सोचा कि गुफा तो बोलकर गिद्दड़ का स्वागत करती है।
मतलब शेर ने दिमाग लगाया कि शायद गिद्दड़ बाहर आवाज़ लगा रहा है, इसका मतलब ये है कि रोज गुफा बोलती है। लेकिन हुआ क्या? अब तो कोई नहीं बोल रहा है। तो शेर ने आज मेरे यहाँ होने की वजह से शायद वह गुफा डर गई है, ऐसा शेर ने सोचा। अगर गिद्दड़ का स्वागत नहीं किया तो वह चला जाएगा। ऐसा विचार कर शेर अपनी भारी आवाज़ में ज़ोर से बोला, आओ आओ मेरे दोस्त, तुम्हारा स्वागत है। हुआ क्या? जब गिद्दड़ ने बाहर से आवाज़ लगाई, गुफा, ओ गुफा, रोज़ तो तुम मेरा स्वागत करती हो, आज तुमने मेरा स्वागत नहीं किया है, अगर नहीं किया तो मैं कहीं और चला जाऊँगा। तो शेर इस बात से मतलब सॉरी, शेर ऐसे सोच रहा था कि हो सकता है शायद रोज़ ये गुफा बोलती है, आज मेरे डर से नहीं बोल रही है। तो उसने अपनी भारी सी आवाज़ में बोला और उसने वापस जवाब दिया, आओ आओ मेरे दोस्त, तुम्हारा स्वागत है। शेर की आवाज़ सुनकर गिद्दड़ वहाँ से भाग गया। इसे कहते हैं सूझबूझ से काम लेना। अगर आपको किसी भी चीज़ का अगर ऐसे संदेह हो कि यहाँ पर खतरा है तो वहाँ पर सोच समझ के पैर रखना चाहिए। यही गिद्दड़ की, गिद्दड़ के इस चैप्टर के अंदर बताया गया है। गिद्दड़ बहुत चालाक था, गिद्दड़ बहुत सयाना था। तो स्टूडेंट्स, आपका ये टेन नंबर चैप्टर जो कि बोलती गुफा कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपके इसके प्रश्न उत्तर करवाऊंगी। Okay, bye.